सो हेलो एवरीवन, जय हिंद दोस्तों, स्वागत है फिर से आप सभी लोग का हमारे इस न्यू वीडियो में। तो दोस्तों स्पेशली जैसे कि आप सभी को पता है कि CISF constable fireman की आपकी वन फोर नाइन पोस्ट की जो वैकेंसी है, इसका दोस्तों जो आपका रिटर्न टेस्ट है ये ट्वेंटी सिक्स सितंबर को शेड्यूल है। तो अब आप सभी लोगों के मन में जो लास्ट पॉइंट पे ये कंफ्यूजन आ रहा होगा वो ये आ रहा है कि करंट अफेयर्स के लिए हम कहाँ से टॉपिक्स कवर करें, कौन कौन से टॉपिक्स को हम पढ़ें स्पेशली करंट अफेयर्स के लिए। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं ऑलमोस्ट जितने भी करंट अफेयर्स और इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जिनसे कि क्वेश्चन आपके पेपर में आने की हंड्रेड परसेंट जो है संभावना है। सबसे पहले दोस्तों आप सभी लोगों के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट है। अपडेट ये है कि जो भी candidate CISF constable fireman की इस बार पेपर देने वाले हैं ट्वेंटी सिक्स अगस्त को, तो आपके पास समय अब ऑलमोस्ट खत्म हो चुका है, ठीक है। लेकिन एट द लास्ट मोमेंट अगर आप चाहते हो कि आपके पास दो तीन दिनों का समय है अभी, तो आपकी जो प्रिपरेशन है थोड़ी सी अच्छी हो जाए, क्योंकि लास्ट पॉइंट पर भी अगर आप ये पीडीएफ परचेज करते हो स्पेशली सभी सब्जेक्ट्स की, आपके रीजनिंग की, आपके हिंदी की, एलिमेंट्री मैथमेटिक्स की और जीके जीएस की, तो दोस्तों ये सारी पीडीएफ जो है ओनली थर्टी नाइन रुपीज़ के अंतर्गत अवेलेबल है। और इस पीडीएफ को अगर आप देख लेते हो तो यकीन मानो कि आप सेवेंटी प्लस आराम से स्कोर कर दोगे। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ, क्या इसके पीछे का रीजन, क्योंकि इस पीडीएफ में ऑलमोस्ट सभी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जो है कवर किए गए हैं और इसमें कोई फालतू चीज़ नहीं है कि आप उसके ऊपर अपना टाइम वेस्ट करोगे। जो भी है टू दी पॉइंट है, सारे शॉर्ट ट्रिक्स वगैरह नोट्स वगैरह अवेलेबल है। जिनको भी ये पीडीएफ लेना है सिंपली इस नंबर पर nine double zero six nine one triple four six इस नंबर के ऊपर आपको व्हाट्सअप करना है और व्हाट्सअप करने के बाद लिखना क्या है, हाई CISF, ठीक है। ये लिख करके केवल आपको मैसेज करना और वहाँ पे आपको डेट्स मिल जाएगी कि कैसे आप इसको परचेज कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन नंबर वन की तरफ। क्वेश्चन नंबर वन क्या कहता है। तो सबसे पहले दोस्तों क्वेश्चन नंबर वन कह रहा है कि वर्तमान में भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है। आपके ऑप्शन है तपन कुमार डेका, राजीव गुप्ता, ओम बिरला, रश्मि शुक्ला। ध्यान रखिएगा कि आपके पेपर में स्पेशल अपॉइंटमेंट्स जितने भी हैं, ठीक है, अपॉइंटमेंट्स नियुक्तियां जितने भी हुई हैं साल 2023 के अंतर्गत सभी बड़े पदों पे, इसको आपको एक बार पढ़ करके जाना है, ठीक है। तो जो क्वेश्चन है दोस्तों आपका, वर्तमान में भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है, तो ये नियुक्त किया गया है आपके हाल ही में राजीव गुप्ता को, ठीक है। और ये कौन से नंबर के हैं, तो ये ट्वेंटी फाइव नंबर के हैं चुनाव आयुक्त, ठीक है, ट्वेंटी फिफ्थ। ध्यान रखिएगा कि रश्मि शुक्ला जो है, रश्मि शुक्ला आपके एसएसबी की जो है कमांडेंट है, यानी डीजी हैं एसएसबी की, ठीक है, एसएसबी की, ध्यान रखिएगा। और आपके ओम बिरला तो लोकसभा का स्पीकर है, ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हो जाएंगे। इसके बाद question number two, question number two कह रहा है कि नेत्रहीन टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के ब्रांड एम्बेसडर कौन है। ध्यान रखिएगा ब्रांड एम्बेसडर से आपका एक क्वेश्चन हो सकता है कि एग्जाम में पूछ दिया जाए। ऑप्शन है नीरज चोपड़ा, अमिताभ बच्चन, युवराज सिंह, महेंद्र सिंह धोनी। तो दोस्तों आपके जो नीरज चोपड़ा हैं इनको बनाया गया है स्विट्जरलैंड का जो है फ्रेंडशिप एम्बेसडर, ठीक है, फ्रेंडशिप एम्बेसडर बनाया गया है नीरज चोपड़ा का, तो यही मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाएगा। लेकिन ऑप्शन सी जो है युवराज सिंह, युवराज सिंह जो है बिल्कुल सही हो जाएगा। युवराज सिंह को बनाया गया है नेत्रहीन टी ट्वेंटी का ब्रांड एम्बेसडर, ठीक है। इसको दोस्तों question number three, question number three कह रहा है चौदहवां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन कहाँ हुआ। ध्यान रखिएगा जो ब्रिक्स होता है इसमें आपके पांच कंट्री इन्वॉल्व है, ठीक है, B R I C, ब्रिक्स, ठीक है, यहाँ पे बी आर आई सी एस, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा कि जो इसका अगर आपसे कोई याद भी नहीं हो कि अगर क्वेश्चन यहाँ जाए कि जो ब्रिक्स होता है, कि ब्रिक्स का जो शिखर सम्मेलन है चौदहवा कहाँ पे हुआ, तो अगर यहाँ पे साल दिया हुआ है 2022 दिया हुआ, 2023 दिया हुआ है, ये 2022 में हुआ था, तो आपको ट्रिक याद करने की क्या है, इसमें बस पांच कंट्रीज हैं आपके, ब्राज़ील, रसिया, इंडिया, चाइना और आपका साउथ अफ्रीका, ठीक है। और ध्यान रखिएगा कि अगर 2021 में भारत किया था, ध्यान रखिएगा 2021 में भारत किया था, तो 2022 में कौन करेगा, चाइना करेगा। 2023 में कौन करेगा, साउथ अफ्रीका करेगा। फिर ये प्रोसेस रिपीट होगा और 2024 में कौन करेगा, ब्राज़ील करेगा, 25 में। तो ये आपको बस एक याद रखना। तो 2022 की बात हुई है चौदहवीं की, तो ये किसने किया है, आपके चीन ने, तो ऑप्शन बी जो है बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद दोस्तों question number four, question number four कह रहा है कि देश का पहला स्पोर्ट यूनिकॉर्न कौन बना है, ठीक है। स्पोर्ट यूनिकॉर्न की बात यहाँ पे आई हुई है, तो आपके ऑप्शन है Chennai Super Kings, Goa FC, Patna Pirates और लखनऊ सुपर जॉइंट्स। तो दोस्तों आपका स्पोर्ट यूनिकॉर्न जो है सबसे पहला बना है, ये आपका चेन्नई सुपर किंग्स बना है, तो ऑप्शन ए बिल्कुल सही हो जाएगा। इसके बाद दोस्तों क्वेश्चन नंबर आपका फाइव, क्वेश्चन नंबर फाइव कह रहा है कि धर्म गार्जियन सैन्य अभ्यास जो है वो दो देशों के बीच में हुआ है, कौन कौन से देश हैं, ध्यान रखिएगा आपका मिलिट्री एक्सरसाइज जो है इससे एक क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट फिक्स है, तो जितने भी मिलिट्री एक्सरसाइज हुए हैं ध्यान से पढ़ लीजिएगा। ऑप्शन है भारत जापान, भारत श्रीलंका, भारत रूस और भारत जर्मनी। तो दोस्तों जो धर्म गार्जियन जो युद्धाभ्यास है ये बेसिकली दो देशों के बीच में हुआ है, जिसमें कि आपके भारत और जापान जो है इंक्लूड है, तो ये ऑप्शन ए जो हो जाएगा बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद दोस्तों question number six, question number six कह रहा है कि विश्व पर्यटन दिवस कब मनाया जाता है। ध्यान रखिएगा कि आपके दिवस से जो क्वेश्चन है एक आएगा ही आएगा, यानी जितने भी इंपॉर्टेंट डे हैं आप देख लीजिएगा। ऑप्शन है सत्ताईस सितंबर, दस जनवरी, एक अक्टूबर और चौबीस अक्टूबर, दिसंबर और चौबीस अक्टूबर। तो दोस्तों एक अक्टूबर को हम क्या मनाते हैं, सॉरी एक दिसंबर को क्या मनाते हैं हम, तो एड्स डे, ठीक है, एड्स डे मनाया जाता है। आपका दस जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस, ठीक है, और सत्ताईस सितंबर जो हो जाएगा, ऑप्शन है सत्ताईस सितंबर बिल्कुल सही हो जाएगा, सत्ताईस सितंबर को हम मनाते हैं विश्व पर्यटन दिवस, ठीक है। इसके बाद दोस्तों question number seven, question number seven कह रहा है कि भारत के किस बैडमिंटन खिलाड़ी ने कनाडा ओपन का टाइटल जीता है। ये बहुत ही चर्चित खिलाड़ी थे और ये हाल ही का जो घटना है। आपके ऑप्शन है साइना नेहवाल, लक्ष्य सेन, श्रीकांत, रमेश कश्यप। तो ये दोस्तों जो है जीता है आपके लक्ष्य सेन ने, ऑप्शन बी जो हो जाएगा बिल्कुल सही हो जाएगा, लक्ष्य सेन के द्वारा ये जीता गया है कनाडा ओपन। तो दोस्तों question number eight, question number eight क्या कह रहा है, ग्लोबल पीस इंडेक्स 2023 में भारत का क्या स्थान रहा है, ठीक है। आप स्पेशल जितने भी इंडेक्सेस हैं उनके बारे में एक बार पढ़ लीजिएगा और भारत की रैंकिंग पढ़ लीजिएगा। आपके ऑप्शन दिए गए हैं 112, 124, 126, 129। तो दोस्तों ग्लोबल पीस इंडेक्स में भारत का इस बार जो स्थान है वो 126 रहा है। अगर मैं पूछूं कि भारत का स्थान जो मीडिया वाले हैं, मीडिया में कितनी रैंकिंग है इनकी, ठीक है, मीडिया में, तो ये है दोस्तों आपके एक सौ पचासवीं नंबर की मीडिया है भारतीय मीडिया, ध्यान रखिएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर नाइन, क्वेश्चन नंबर नाइन कह रहा है कि किस देश में 2023 क्रिकेट विश्व कप आयोजित किया जाएगा। तो ये अब बताने की ज़रूरत नहीं है। अब इस क्वेश्चन का आंसर दोस्तों जो है आप कमेंट सेक्शन में दोगे कि किस देश में आयोजित किया जाएगा। अब आपको ये बताना है कि साल 2022 के अंतर्गत जो आपका फीफा वर्ल्ड कप हुआ था ये किस देश में हुआ था, ये दोनों आपको क्लियर होना चाहिए। हालांकि आपका 2023 क्रिकेट विश्व कप है ये भारत में होगा, लेकिन 2022 का जो ये आपका फुटबॉल टूर्नामेंट हुआ था ये किसने जीता था और कहाँ पे हुआ था ये आपको पता होना चाहिए। इसके बाद दोस्तों question number ten, question number ten कह रहा है कि लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार 2023 किसे दिया गया। आपके ऑप्शन है आशा भोसले, अरिजीत सिंह, कैलाश खेर और उदित नारायण। तो दोस्तों जो लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार है ये स्टार्टिंग में सबसे पहले किसे दिया गया था, तो नरेंद्र मोदी को दिया गया था, ध्यान रखिएगा, ठीक है, नरेंद्र मोदी जी को इसे सम्मानित किया गया था। लेकिन अब, अब फिलहाल में आपका जो है ये अवार्ड दिया गया है आशा भोसले को, ध्यान रखिएगा, आशा भोसले को जो है लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार 2023 प्रदान किया गया है। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाएगा और पुरस्कार से आपका क्वेश्चन आने की संभावना जो है हंड्रेड परसेंट है। तो जितने भी इंपॉर्टेंट प्राइस है आप इसको पढ़ लीजिएगा। अब इसके बाद दोस्तों आपको बताना है कि आप कितना स्कोर कर पा रहे हो दस में से, और साथ ही साथ दोस्तों आप में से जिन भी कैंडिडेट्स को पीडीएफ लेनी है हमारी सभी सब्जेक्ट्स की, तो आपको सिंपली इस नंबर पे nine double zero six nine one triple four six इस नंबर के ऊपर आपको व्हाट्सअप करना है और लिखना है हाई सी I S A पर ओनली थर्टी नाइन रुपीज़ के अंतर्गत आपको ऑल सब्जेक्ट्स की जो कंबाइंड पीडीएफ है प्रोवाइड करवा दी जाएगी। तो जाइए जल्दी से परचेज कीजिए और अपने एग्जाम को आसानी से क्रैक कीजिए। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद, जय हिंद।